अरे क्या हो गया जीजा जी, ऐसे धक्का क्यों दे रहे हो आप मेरी बहन को?
रखो इसे अपने पास। अगर तुम्हारी औकात नहीं है बाइक देने की तो मुझे ये नहीं चाहिए, इसे अपने पास ही रखो, ठीक है?
जीजा जी कैसी बात कर रहे हो, मैं तो कुछ नौकरी भी नहीं करता और आजकल के जमाने में महंगाई इतनी बढ़ गई है कि स्कूटी और बाइक डेढ़ दो लाख से कम नहीं आती।
देखो मुझे ना इस बात से कोई मतलब नहीं है तुम्हारे पास पैसे हैं या नहीं है, खाने के लिए रोटी है या नहीं है। अगर तुम्हारी औकात है बाइक देने की तो मुझे बता देना, वरना मैं जा रहा हूँ अपने घर, इसे रखो अपने पास।
अरे तुम कैसी बात कर रहे हो, ऐसे कैसे छोड़ के जा सकते हो मुझे यहाँ पे?
जीजा जी ऐसे मत करो, देखिए ना पिताजी, जीजा जी बहन को यहाँ पे छोड़ के जा रहे हैं।
क्या हो गया? अरे दामाद जी क्या हो गया ऐसा, हमसे क्या गलती हो गई?
क्या बात हो गई, क्यों रखूं मैं इसके अपने पास? मैंने तुमसे बोला था ना कि मुझे बाइक चाहिए, तुमने दी?
अरे बेटा देखो, दो दो टाइम की हम मुश्किल से रोटी जुटा पाते हैं और तुम बाइक की बात करते हो।
अगर तुम्हारी औकात नहीं है बाइक देने की तो मुझे ये नहीं चाहिए, इसे अपने पास ही रखो, ठीक है?
प्लीज ऐसे मत कीजिए, मैं तो कुछ नौकरी भी नहीं करता और आज के जमाने में इतनी महंगाई हो गई है कि स्कूटी और बाइक इतनी महंगी हो गई है, डेढ़ दो लाख की हो गई है।
वो तुम्हारी प्रॉब्लम है। अगर तुम चाहते हो ये घर पे जाए तो उसके लिए तुम्हें बाइक देनी पड़ेगी।
जीजा, जीजा मेरी बात सुनो जीजा।
अरे आप?
ज्योति सॉरी,
नहीं नहीं, आपको सॉरी बोलने की कोई जरूरत नहीं है।
मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई कि मैंने अपने घर की लक्ष्मी को ऐसे छोड़ दिया, मुझे माफ़ कर दो।
कोई बात नहीं, मैं चलती तुम्हारे साथ।
अरे जीजा क्या करने आया तू यहाँ पे?
अरे तुम कैसी बात कर रहे हो, वो मुझे लेने आया है और तू उसको सुना रहा है।
लेने आए हैं?
मुझसे गलती हो गई, मैं अपनी बीवी को लेने आया हूँ।
हमारी औकात नहीं है तुझे कुछ देने की, चला जा यहाँ से।
अरे अब क्या करने आए हो?
अरे पिताजी मैं बताता हूँ बात क्या है। दरअसल मुझे इनके जीजाजी मिले थे रास्ते में और उन्होंने मेरे को इनकी बातें बताई।
अच्छा।
अरे जीजा जी आपने इतनी जल्दी मुझे यहाँ क्यों बुलाया, और दीदी कहाँ है?
मुझे कोई शौक नहीं है तुम्हारे बहन को साथ में लेके घूमने का, समझ में आई बात?
ऐसी क्या गलती हो गई उससे जो तुम इतनी बदतमीजी से बोल रहे हो?
बात बात कुछ नहीं, मुझे नहीं रखना उसको।
तुम ये कैसी बात कर रहे हो?
मुझे नहीं पता, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी बहन मेरे साथ रहे तो मुझे पाँच लाख रुपए चाहिए।
पाँच लाख रुपए? अरे तुम तो मेरी बहन से प्यार करते हो ना, तुम्हारी बीवी है, और आज अचानक ही पाँच लाख रुपए?
वो सब मुझे नहीं पता, मेरी प्रमोशन होने वाली है और मुझे पाँच लाख रुपए चाहिए और वो तुम मुझे दोगे।
ये कैसी बात कर रहे हो, मैं कहाँ से लाऊंगा इतनी जल्दी पाँच लाख रुपए? मेरी अभी अभी तो ज्वाइनिंग हुई है, तीन महीने हुए हैं, और इतना बड़ा अमाउंट। और ये बात तुमने पहले तो नहीं बोली थी कि तुम्हें दहेज चाहिए, तब तो तुम कहते थे कि मैं दहेज के खिलाफ हूँ, फिर अचानक ये सब कुछ।
अच्छा तो तुम्हें लगता है तुम किसी से दहेज मांगो तो वो ठीक है और मैंने मांग लिया तो गलत कर दिया है?
मतलब
मतलब मतलब मुझे पता तुम अपनी बीवी को छोड़ कर आए हो बाइक के लालच में।
हाँ तुम सही कह रहे हो, सॉरी, मैंने भी अपनी वाइफ के साथ यही किया था। आज मुझे रियलाइज़ हो गया कि मैं कितना गलत था। Thank you Rajdeep, मेरी आंखें खोलने के लिए। हाँ ससुर जी, ये सच है। हाँ, जब तक बात तुम्हारी बेटी की थी तो मुझे लगता था मैं सही हूँ, दहेज मांगना भी सही है, लेकिन जब यही सब कुछ मेरे साथ हुआ, मेरे बहनोई ने मुझसे कहा कि उन्हें दहेज में पाँच लाख रुपए चाहिए, तब मुझे एहसास हुआ कि मैंने भी तो ज्योति के साथ यही किया था। उसके घर परिवार पे क्या गुजरी होगी। जब ब्याह होने के बाद बेटी घर रहती है तो उस माँ बाप की इज्जत के बारे में ना हर इंसान बात करता है। मुझे इसके लिए माफ़ कर दो ससुर जी। हर साले साहब आप भी। ज्योति घर चलें।
ठीक है बेटा, देर आए दुरुस्त आए, जाओ बेटा अपना घर बसाओ।